हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करते हूँ आप सब अच्छे होंगे आज मैं आपके सामनी लेकर आई हूँ गीता भगवत गीता जो है दुनिया की सबसे पहली बोलने वाली भगवत गीता तो देखते हैं कैसी है यह आपको बहुत पसंद आएगी बहुत अच्छे देखो यह ऐसे कवर में आती है बोक्स में इसके उपर भी एक कवर होता है यह संपूर्ण गीता है सारे अध्याई है इसमें और यह माइक से चलती है यह इसका माइक है जो चार्ज अबल है चार्ज हो जाता है यह जब इसकी बैटरी डाउन हो जाती तो यह चार्ज कर लेते हैं इसको और यह सब कुछ हमें बोल कर सुनाता है पहले भी मैंने एक गीता ओपनिंग के एक वीडियो बनाई थी अगर आपने देखी होगी तो आपको पता चल जाएग आज हमने यह इसके अंदर कैसे चलता है यह कैसे इसमें आवाज आती वो सब डिखाने की कोशिश की है इसको हम ओन करेंगे पांच सेकेंड में यह ओना जाएगा इसको कहीं पे रख देंगे तो यह वो ही हमें बोल के सुनाएगा एक पेज पर हम रखेंगे पहले अध्याए पर तो यह पूरा अध्याए हमें बोल के सुनाएगा और हम अराम से सुन लेंगे उसको देखिए हिंदी, इंगलीज सब भासाई 15 भासाओं में यह हमें सुनाएगा यह इसके आवाज कम ज्यादा करने के लिए है और यह बहुत अच्छी चीज है हमारी सनातन संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए आप लोगों को यह जरूर लेनी चाहिए और इसके बारे में जानतारी जरूर होनी चाहिए अजकल बच्चे हैं जो बिलकुल संस्कृति से दूर होते जा रहे हैं तो इसके बारे में देखेंगे इसको देखेंगे इसके बारे में जानेंगे तो अपनी सिंस करती से जुड़ेंगे ये एक मिशन चला हुआ है दोस्तों हर हर गीता गई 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 इसमें आप भी जुड़ी है आप बिजनिस करना चाहते हैं इसमें बहुत पैसा कमारे हैं लोग आप भी कमा सकते हैं और ये सच्चाई है और अगर आप इसको अपने घर में वैसे लेना चाहते हैं पढ़ने के लिए सुनने के लिए तो वैसे भी लेसे हैं ये तनरा भासा हमें है मराती, गुजराती, वुगाली, हिंदी, इंगिस, संस्क्रिप अगर आप चाहोगे तो ये इसमें उक्सन है पहले संस्क्रिप में बोलेंगे फिर हिंदी में बोलेंगे और नई तो संस्क्रिप में पुरा सुन सकते हो या तो फिर हिंदी में पुरा सुन सकते हो या इंगिस में पुरा सुन सकते हो इसमें ये एक पेज है जिसमें सारे अध्याई दिये गई है पहले द्याई से लेके सोल में द्याई तक से जिस ये ध्याई को अब सुनना चाहते उस पे एक बार लगा दो ये पूरा ध्याई आपको दोल के सुना देगा कहानी के रूब में सुनना चाहते तो ये कहानी के रूब में सुनना चाहते है और अगर आप वैसे सुनना चाहते है लेके रूब में तो वैसे सुनना चाहते है ये भजन है 108 भजन है ताना जी के तो जिस भजन को भी आपने सुनना उस भजन पे एक बार माइक को रख देंग यह पूरा बजन आपको सुना देगा बहुत अमेजिंग चीज है दोस्तों बहुत अच्छी चीज है और हमारे संस्कर्टी से जुड़ी हुई है अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हम इसका लिंक दे देंगे आप कमेंट कर देंगे हम आपको यह प्रोवाइड करवा देंगे यह इसका पाउच है माइक रखने के लिए और यह माइक दुबारा से भी मिल जाता है अगर वाई चंस कभी वाई चंस खराब हो जाए तो दुबारा मिल जाएगा कहीं भी जाते हैं तो इसको यह गीता ले जाने के विज़ाए हम साथ में यह पेज ले जा सकते हैं और गाड़ी में अपना आते जाते इसको पूरी वगोट गीता और यह भजन हम सुन सकते हैं तो बाए दोस्तों